पार्थ इस स्रिष्ट के प्राणियों को मिर्ट्व के पस्चात अपने अपने कर्मों के अनुसार पहले तो उन्हें परलोक में जाकर कुछ समय बिदाना होता है जहां वो पिछले जन्मों में किये हुए पुन्य कर्मों अथ्वा पाप कर्मों का फल भोगते हैं फिर जब उनके पुन्यों और पापों के अनुसार सुक दुख को भोगने का हिसाब खत्म हो जाता है तब वो इस मिर्ट्व लोक में फिर सजन्म लेते हैं इस मिर्ट्व लोक को कर्म लोक भी का जाता है क्योंकि इसी लोक में प्राणि को वो कर्म करने का अधिकार है जिससे उसकी तारत बन दी है